रहे हैं। वहीं बात जम्मू कश्मीर और लद्दाख की करें तो लद्दाख में 3 मामले सामने आ चुके हैं, जबकि जम्मू कश्मीर से 2 मामले सामने आए हैं। पांव पसारते कोरोना को देखते हुए जम्मू कश्मीर शासन भी सतर्क हो गया है और यही वजह है कि जम्मू के 5 जिलों में अनिश्चितकालीन के लिए धारा 144 लागू कर दी गई है और इन जिलों में राजौरी, पुंछ, बडगाम, शोपियां रिहायशी इलाके शामिल हैं। और वहीं 144 लागू करने के साथ ही 5वीं तक के सभी स्कूल, आंगनबाड़ी केंद्र समेत सार्वजनिक स्थलों को 31 मार्च तक के लिए बंद कर दिया गया है। इसके अलावा आपको बता दें कि जम्मू के होटलों को भी बंद करने की खबर है और साथ ही शासन ने मां वैष्णो देवी आने वाले श्रद्धालुओं को रोका है। साथ ही श्रीनगर के अंदर अस्पतालों समेत अन्य जगहों की भी लगातार निगरानी रखी जा रही है और वहां पर साफ सफाई को लेकर भी खास ध्यान रखा जा रहा है।
प्रशासन ने जो ये कदम उठाए हैं बहुत अच्छे कदम हैं, क्योंकि शुरू में उन्होंने जैसे माल वगैरह बड़े बड़े जहाँ करोड़ होते हैं वो बंद किए हैं। उसके बाद नेक्स्ट उनका जो आया वो कर रहे हैं कि कॉर्नर खाने पीने के ढाबे वगैरह, रेस्टोरेंट वगैरह, ये उन्होंने जो स्टेप उठाए हैं बहुत अच्छे हैं। हम भी पूरा सहयोग है, हमें भी कल का मेरा भी सिंह फूड जंक्शन है छन्नी में, हम भी पूरा कोऑपरेट करेंगे। मगर मेरा सुझाव है प्रशासन को कि जहाँ तक जैसे ल्यूकड़ का वाइन शॉपें वगैरह हैं, वहाँ बहुत करोड़ होते हैं, उनको भी इसी दायरे में लाना चाहिए और ये अच्छे स्टेप है।
ये सरकार का एक अच्छा फैसला है, क्योंकि ये दुकानें, मॉल वगैरह हो गए, पहले स्कूल बंद किए थे क्योंकि वहाँ पे गैदरिंग होती है। गैदरिंग वाली कोई भी जगह जो है वहाँ पे वायरस का फैलने का ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट के ये अच्छे डिसीजन हैं जो इन्होंने मॉल, फूड कोर्ट्स, शॉप्स वगैरह क्लोज करने का जो डिसीजन लिया है, ये बहुत अच्छा फैसला है।
तो आपको बता दें कि कोरोना वायरस को लेकर जम्मू कश्मीर में भी प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग पूरी तरीके से सतर्क है और जम्मू में आपको बता दें कि लगातार वहां पर कोरोना वायरस के मामलों की अभी 2 लोगों में पुष्टि हुई है और जम्मू कश्मीर में अभी तक कुल 2157 लोगों को सरकार ने अपनी निगरानी में रखा हुआ है। इनमें से 1829 लोगों को घरों में ही और अन्य परिजनों से अलग रखा गया है, जबकि अस्पतालों में कुल 29 लोग इस समय निगरानी में हैं। वहीं 168 लोगों की निगरानी की अवधि पूरी हो गई है और कुल 101 सैंपल को जांच के लिए भेजा गया है। इनमें से 87 नेगेटिव पाए गए हैं और 12 लोगों की रिपोर्ट अभी आनी बाकी है।
The emerging situation due to spread of novel coronavirus is being monitored very closely in the UT of Jammu and Kashmir, and all necessary steps are being taken in this regard. Control rooms and surveillance teams have been activated across all the districts of the Union Territory.
In the UT of J&K, so far, 2,157 number of travelers and persons in contact with suspected cases have been put under surveillance. 1,829 are in home quarantine, 29 in hospital quarantine, 131 in home surveillance, 168 have completed their surveillance period of 28 days. So far, 101 samples have been sent for lab testing, out of which 87 have reported negative. Only 2 positive cases have.
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के साथ हमारे साथ ब्यूरो चीफ विनोद कुमार इस वक्त जुड़े हुए हैं। विनोद, आपसे जानना चाहेंगे कि लगातार दुनिया भर में कोरोना के चलते कैसा माहौल है ये सबके सामने, और लोगों में कहीं ना कहीं डर और खौफ का माहौल दिख रहा है, क्योंकि जिस तरीकों से मरीजों की संख्या बढ़ रही है वो काफी खतरनाक है। वहीं अगर जम्मू कश्मीर की बात करें तो वहां पर क्या कुछ स्थिति देखने को मिल रही है? हालांकि प्रशासन तो सतर्क नजर आ रहा है।
बिल्कुल करिश्मा, ये मरीजों की संख्या नहीं बढ़ रही है, ये वो लोग हैं जो सस्पेक्टेड है, संदिग्ध है, और ये 2000 से ज्यादा लोग हैं, जैसे आपने फिगर बताई, ये सर्वेलांस पे है, जिनकी ट्रेवल हिस्ट्री है, बाहर से आए हैं, उनको सर्वेलांस पे रखा गया है। बाकी दूसरी सारी जो एडवाइजरीज है उनको बड़ा माइन्यूटली चेक किया जा रहा है और फॉलो भी किया जा रहा है, लोग खुद फॉलो कर रहे हैं।
जी।
जैसे कल ही राजपूत सभा ने एक मीटिंग की और उसमें लोगों को बताया कि अपनी बिरादरी को बताया। इस तरीके से सरकार की तरफ से भी वक्तन वक्तन।
तो शायद यहाँ पे संपर्क नहीं हो पा रहा। तो आपको बता दें कि दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ी है, वहीं जम्मू कश्मीर में भी लगातार लोगों को आइसोलेशन में रखा जा रहा है, उन पर निगरानी रखी जा रही है और तमाम ऐसे लोग जिन्हें संदिग्ध समझा जा रहा है उन सबको निगरानी के जरिए उनकी जांच की जा रही है।